हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप लोग? तो गाइस न्यू अपडेट आ गई है 1.64.2 की और गाइस इसकी लैग फिक्स कॉन्फिग भी आ गई है और आप देख सकते हैं बिल्कुल न्यू गेम है और बिल्कुल न्यू लॉबी बना दी है इन्होंने। बहुत ही अमेजिंग इनके ग्राफिक्स हैं इस बार और गेम जो है उसमें बिल्कुल भी लैग नहीं हो रहा, आपकी गेम बिल्कुल ही स्मूथ चलेगी। और गाइस जो कॉन्फिग की डाउनलोड लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में मिल जाएगी, आप इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। आपके पास कोई ऐड नहीं आएगी, कोई स्किप अप ऐड नहीं आएगी, डायरेक्ट डाउनलोड होगी। ये हमारी ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर अवेलेबल है, आप इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। और गाइस अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो अपने फ़ोन का मॉडल और रैम ज़रूर बताएं कमेंट सेक्शन में, ताकि हम उसको कॉन्फिग में ऐड करवा सकें। और गाइस अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। हम जो भी टिप्स एंड ट्रिक्स देते हैं वो हंड्रेड परसेंट वर्क करती है, कोई ऐसी टिप या ट्रिक नहीं है जो वर्क ना करे। और गाइज मैं अभी आपको एनिमी भी मार के दिखा दूंगा, हमारा बिल्कुल भी लैग नहीं होगा। आप देख सकते हैं बिल्कुल न्यू गेम है ये। और ये देखें एनिमी को शूट करें, कोई भी लैग नहीं होगा, बेशक एनिमी क्लोज रेंज में हो, दूर हो, एम करके मारेंगे, ग्लू बॉल लगाएंगे, हमारा कोई भी लैग नहीं होगा। और गाइज मैं अभी आपको बता भी दूंगा कि आपने कॉन्फिग को कैसे अप्लाई करना है, तो आपने वैसे ही अप्लाई कर लेना है। और ये लास्ट बंदा अभी हम इसको भी मार देते हैं। ये देखें बिल्कुल स्मूथ चल रही है गेम, कोई भी लैग नहीं हो रहा, आपकी गेम भी बिल्कुल लैग नहीं करेगी। तो चलिए अब मैं आपको कॉन्फिग लगाकर दिखा देता हूँ।
तो गाइज न्यू अपडेट आ गई है, उनकी लैग फिक्स कॉन्फिग है। हमारे पास तीन से छः जीबी रैम वाली है, पाँच सौ बारह से one point five G B RAM वाली और आठ सौ एम बी से दो जी बी रैम वाली। ये न्यू लैग फिक्स कॉन्फिग है, तो आपने इनको एक्सट्रैक्ट कर लेना है। एक्सट्रैक्ट कैसे करेंगे, किसी भी रार एक्सट्रैक्टर से। तो आपने इसको ओपन करके आपने वहाँ चले जाना है जहाँ आपने मेरी कॉन्फिग फाइल रखी है, मैंने यहाँ पे रखी हुई है। तो गाइस अब आपने देख लेना आपके फोन की रैम कितनी है। मेरे फोन की रैम दो जीबी है, इसलिए मैं दो जीबी पे टैप करूंगा और एक्सट्रैक्ट हेयर कर दूंगा। ये अभी एक्सट्रैक्ट हो जाएगी। तो गाइस ये एक्सट्रैक्ट होगी, इसके बाद आपने वापस वहीं चले जाना है जहां आपने मेरी कॉन्फिग फाइल रखी है। और आप आइकन देख सकते हैं, ये न्यू आइकन है गेम अपडेट होने के बाद। तो हम फाइल्स में चले जाते हैं, एक बार बैक करते हैं, वापस जाते हैं, तो ये सारी कॉन्फिग फाइल आ जाएंगी। अब आपने करना क्या, आपने जाना है इंटरनल स्टोरेज, एंड्रॉइड डाटा। यहाँ जाने के बाद आपने com dot D T S dot free fire को ढूंढना है, इसको ओपन करना है, फाइल्स को ओपन करना है, कंटेंट कैचे को ओपन करना है और ऑप्शनल को यहाँ से कट कर लेना है। इसको कट करने के बाद आपने वापस वहीं जाना है जहाँ आपने मेरी कॉन्फिग फाइल रखी हो। मैंने यहाँ एस डी कार्ड में रखी हुई है, आप कहीं भी रख सकते हैं। तो आपने देख लेना आप कौन सी कॉन्फिग लगाना चाहते हैं। अगर आपको स्मूथ गेम प्ले चाहिए तो फुल वीबोट आदम कॉन्फिग को लगाएं, ये लैग फिक्स कॉन्फिग को। तो हम इसको ओपन करते हैं, com dot D T S files content cache और यहाँ ऑप्शनल को पेस्ट कर देते हैं। यहाँ पहले पेस्ट हुआ हुआ है, आपने कंफर्म कर देना है, ये भी रिप्लेस कर देगा। तो गाइस अब हमारा सारा काम हो गया, सिर्फ एक काम रह गया। तो आपने वापस जाना है इंटरनल स्टोरेज में, इंटरनल स्टोरेज एंड्रॉइड डाटा। यहाँ जाने के बाद आपने com dot D T S dot free fire को ढूंढ के डिलीट कर देना है।
और गाइज अब आपने यहाँ पर वो वाली config file पेस्ट करनी है जो मैंने आपको दी है, जो आपने डाउनलोड की है मेरे लिंक से। तो हम वापस अपनी config file में जाते हैं। तो गाइज वो जो ऑप्शनल वाली फाइल थी वो हमने full V board lag fix config में पेस्ट की थी, इसलिए इसको ओपन करेंगे। Com dot D T S dot free fire को कॉपी कर लेंगे। कॉपी करने के बाद आपने जाना है इंटरनल स्टोरेज, एंड्रॉइड डाटा और यहाँ इसको पेस्ट कर देना है। तो गाइज जो हमारी लैग फिक्स कॉन्फिग है वो सक्सेसफुली पेस्ट हो गई है। जो आपका लैग होगा वो बिल्कुल ही खत्म हो गया होगा। और गाइज अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। हम जो भी टिप्स एंड ट्रिक्स देते हैं वो हंड्रेड परसेंट वर्क करती है, कोई ऐसी टिप या ट्रिक नहीं है जो वर्क ना करे।